हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल varsha's tadka में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो काले सिक्के होते हैं या जंग खाए हुए सिक्के होते हैं उनको आप इजीली कैसे क्लीन कर सकते हैं, वो भी बिना किसी मेहनत और झंझट के। ये देख सकते हैं आप, मेरे पास बहुत ही पुराने सिक्के पड़े हुए हैं जो जंग खाए हुए हैं और काले पड़े हुए हैं। अब इनके काले पड़ने का रीज़न क्या होता है, कई बार ऐसा हो जाता है जो हमारे सिक्के हैं वो गीले हो जाते हैं और उनको हम ऐसे ही उठा कर रख देते हैं। उससे क्या होता है, ये रखे रखे ना काले पड़ जाते हैं, जंग खा जाते हैं। अब इनको कैसे क्लीन करा जाए, तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल सा तरीका बताऊंगी। आपको सबसे पहले क्या करना है, जिन भी सिक्कों को आपको क्लीन करना है वो सभी सिक्के आपको इस तरीके से एक बाउल में ले लेने हैं और उसके बाद आप लोगों को लेना है विनेगर, सफ़ेद सिरके का यूज़ करना है आपको। सिंपली आपको क्या करना है, इस बाउल में आपको थोड़ा सा विनेगर डाल देना है। विनेगर आपको इतना डालना है कि जो सिक्के हैं वो पूरी तरीके से डूब जाएं। विनेगर के बाद इसमें आपको डाल देना है बेकिंग सोडा। एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाला है मैंने यहाँ पर। अब इसको डालने के बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये तुरंत ही एक्टिवेट हो गया है और ये जो झाग हैं धीरे-धीरे अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे और ये नॉर्मल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको एक घंटे के लिए साइड में रख देना है। इससे क्या होगा, जो सिक्कों में जितनी भी गंदगी लगी है या जितना भी ज़िद्दी दाग हैं, विनेगर उनको ख़त्म कर देगा। तो इसको मैं रख देती हूँ एक घंटे के लिए साइड में। एक घंटा हो चुका है। अब क्या करेंगे, एक एक सिक्के को आपको लेना है। आप देख सकते हैं कितना काला सिक्का है ये, और मैं यहाँ पर एक स्क्रबर ले रही हूँ, उसकी मदद से हल्के हल्के हाथों से आपको इसको रब करना है। आप देख सकते हैं बहुत इजीली जो इसकी गंदगी है वो हटती जा रही है। ये देखिए, बहुत ही काला जंग लगा हुआ सिक्का था जो कि इजीली ये नहीं साफ़ हो रहा था, लेकिन विनेगर में डिप करने के बाद इजीली ये क्लीन हो गया है। अगर आपके पास इस तरीके का स्क्रबर नहीं है तो आप कोई भी पुराना टूथब्रश ले सकते हैं, उसकी मदद से आप इनको क्लीन कर सकते हैं। आप देखिए कितना काला सिक्का था और वो बहुत इजीली क्लीन हो गया। ये सिक्का भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से गंदगी इसकी निकल रही है। आप हाथों पर देख सकते हैं कितना काला काला मैल निकल रहा है इसका, और जो सिक्का है वो पूरी तरीके से क्लीन हो गया है। ये देखिए आप, और सिक्के भी हम इसी तरीके से क्लीन कर लेंगे। कितना भी जंग लगा हुआ सिक्का है या कितना भी गंदा सिक्का है वो इस तरीके से क्लीन हो जाएगा। तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर करके देखना, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी आपको। सभी सिक्के इसी तरीके से रब कर लेने हैं। आप देख सकते हैं बहुत इजीली ये क्लीन होते जा रहे हैं। जिद्दी से जिद्दी दाग बहुत ही आसानी से इनका निकल चुका है। अब आपको क्या करना है, इनको विनेगर में से निकाल लेना है और उसके बाद इनको आपको पानी में वॉश नहीं करना है। अगर आप इनको पानी में वॉश करेंगे तो ये दोबारा जंग खा जाएंगे। तो इनको आपको सिंपली विनेगर में से निकाल लेना है। Guys to be very honest एक सिक्का ऐसा था जो बिल्कुल अच्छे से क्लीन नहीं हुआ। कुछ तो क्लीन हो गया है, लेकिन पूरी तरीके से इसका जंग ख़त्म नहीं हुआ है। आप देख सकते हैं दूसरी साइड से। तो इस तरीके का जो सिक्का है, वो क्लीन नहीं हुआ है। बाकी जितने भी सिक्के हैं, जिस भी तरीके के सिक्के हैं, वो पूरी तरीके से क्लीन हो चुके हैं। ये देखिए आप, इनको आपको पानी से वॉश नहीं करना है, ऐसे ही आपको सूखे कपड़े से इनको क्लीन कर लेना है या फिर इनको धूप में रख देना है थोड़ी देर के लिए और उसके बाद आप इनको सेव करके रख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, सिक्के पूरी तरीके से क्लीन हो चुके हैं। सो गाइज़ उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।